मैंने शुरू में जब इस खेत के अंदर प्याज की बिजाई की थी उस टाइम पर भी, उस दिन भी एक वीडियो अपलोड किया था और उस टाइम पे मैंने बोला था अब की बार अगर आपके पास खेत खाली है तो प्याज की बुआई ज़रूर कर लेना, प्याज अब की बार रुलाएगी नहीं हंसाएगी, क्योंकि इतिहास अपने आप को दोहराएगा। दो साल से प्याज के बाजार भाव बहुत ज़्यादा डाउन थे, किसान बहुत ज़्यादा मायूस हो चुके थे। अगर अब की बार भी प्याज के बाजार भाव नहीं मिले तो हो सकता है प्याज का अस्तित्व ही खतरे में पड़ जाए। लेकिन ये हमने पिछले काफ़ी वर्षों से ये देखा है, जो सत्ताईस साल का मेरा खेती का अनुभव है, कि जब जब प्याज के अस्तित्व को खतरा होता है तब तब प्याज के बाजार आसमान को छूते हैं और जो इसकी खूबसूरती इस फसल की दोबारा से वही बनी रहती है। तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर अपन दो तरह की बातें करेंगे। एक तो हमारी फसल का जो साइज इस टाइम पर, या आपकी फसल अगर पछेती भी है तो हमें इस टाइम पर कौन से खाद, दवाई, इस तरह के स्प्रे वगैरह करनी चाहिए ताकि हमारा उत्पादन बढ़िया निकल सके, अपनी फसल को बीमारियों से हम बचा सके, इसके साइज को इंक्रीज कर सकें, इसकी क्वालिटी को सुधार सके। दूसरा अपन बात करेंगे प्याज के भावों पर। तो नमस्कार, मैं इंद्रपाल यादव और आप देख रहे हैं देश का सबसे विश्वसनीय फार्मिंग यूट्यूब चैनल Desh ki Jaan hamare kisan. अगर अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे किसान भाइयों तक भी शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले अपन बात करते हैं प्याज फसल के ऊपर, फिर बात करेंगे प्याज के भाव पर और आपको मैं बताऊंगा अलवर में फ़िलहाल क्या सिचुएशन है नई प्याज की। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं भैया फसल के ऊपर कि इस टाइम पर अपन अपनी फसल को किस तरह से बचाएं बीमारियों से, इसके साइज़ को किस तरह से इंक्रीज करें और इसमें अब हमें कौन से खाद देना चाहिए, साथ इसके अंदर कौन सी इंसेक्टिसाइड फंजीसाइड यूज करनी चाहिए। तो भाई देखो, अभी तक जो हमारी पचपन दिन की प्याज की फसल है इसकी वेजिटेटिव ग्रोथ लगातार जारी थी। हमने जितने भी खाद दिए, जितने भी इसके अंदर हमने कोई माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दिए, सिंचाई की, जो भी इसके अंदर काम किए, टोटली इसका जो ये तना है उस तने के अंदर स्टोर हो चुका है। प्याज फसल का जितना मोटा तना होगा उतना ही उसका बल्ब साइज होगा, ये ध्यान रखना। आप आप अंदाज़ा लगा सकते हो अगर आपकी फसल 50-55 दिन की इस टाइम पर हो चुकी है, वो इस अवस्था में है, तो आप समझ लीजिए बहुत शानदार आपकी प्याज, बढ़िया उत्पादन आपकी बार आपका निकलने वाला है। दूसरा आपको देखना है भैया साइज है वो तो इस तरह का हो चुका है, कहीं ऊपर इसकी जो पत्तियां हैं, जो फाला रही, जो तना है वो तो हल्का नहीं है। अगर वो हल्का है तो डेफिनेटली वो इसके अंदर से नई निकलने वाली शाखाएँ वो बंद हो चुकी होंगी, ऊपर से झुलसा आ चुका होगा और जो साइज आपका है वो लगभग बन चुका होगा। इसके अंदर ज़्यादा अपन अब आगे इसको इंक्रीज नहीं कर सकते। तो अपन को सबसे पहले यही ध्यान रखना, हमारी जो फसल की पत्तियां हैं, जो ये फालर है, उसको हरा भरा रखना है अभी आगे आने वाले लगभग 10 से 15 दिन। जितनी ज़्यादा दिन ये हरी भरी रहेगी हमारी फसल, उतनी ही ज़्यादा दिन ये एक तो ऊपर जो सूरज के प्रकाश से अपना भोजन बनाएगी, दूसरा इनकी जो जड़ें हैं जो वाइट रूट से नीचे ज़मीन में, वो जितनी अच्छी होगी, स्वस्थ होगी, ज़्यादा दूरी तक होगी, ज़मीन के अंदर पड़े हुए जो पोषक तत्व उनको अच्छे से ग्रहण कर पाएगी जो भी हम ऊपर से इसके अंदर खाद वगैरह डालेंगे उनको अच्छे से ले पाएगी। और इन दोनों का एक बढ़िया कॉम्बिनेशन होगा तो हमारा बल्ब साइज वो मोटा बनेगा ही बनेगा, इसके अंदर कोई शक नहीं है। तो हमें पहला काम तो यही करना है, अपनी फसल के ऊपर से ये ध्यान रखना है कि इसके अंदर झुलसा ना आ जाए, क्योंकि सबसे ज़्यादा इस टाइम पर हमारी फसल को कोई नुकसान करेगा तो वो झुलसा करेगा। इसके अंदर जो ऊपर से पत्तियां वो जड़ जाती है। हमें सुबह उठते ही सबसे पहले ये देखना है कि हमारे खेत के अंदर ओस कितनी ज़्यादा है। अगर आपको ये लग रहा है कि भैया दो तीन दिन से लगातार बहुत ज़्यादा ओस आ रखी है तो आपको स्प्रे करनी है। स्प्रे के अंदर आपको जोर देना है इस टाइम पर फंजीसाइड, और फंजीसाइड भी आपको स्टैंडर्ड वाले फंजीसाइड लेना है। जैसे कॉन्टैक्ट और सिस्टेमिक के जो बहुत से कॉम्बिनेशन आते हैं अलग अलग भी ले सकते हो। उनके अंदर अगर मैं आप लोगों को नाम बताऊं तो भैया सबसे बेस्ट जो इस टाइम पर रिजल्ट मिल रहे हैं वो नेटिवो। मैं तो नेटिवो के ऊपर विश्वास करता हूँ, जो बायर कंपनी का नेटिवो आता है वो लीजिए। एक बीघा में आप 50 से 70 ग्राम तक ले सकते हो। इसके अलावा उसके अंदर आपको मिलाना है कॉन्टैक्ट वाला फंजीसाइड साथ में, तो आप एंट्राकोल मिला लीजिए, उसके बेहतरीन रिजल्ट मिले हैं। हमारी जो फसल अभी तक एकदम शानदार खड़ी हुई है, शुरुआत से मैंने जो भी तीन चार स्प्रे की है स्टैंडर्ड फंजीसाइड के साथ ही चलाऊँ मैं। दूसरा भाइयों, इस टाइम पर अपन को सिंचाई है वो थोड़ा कम करना है। ऐसा नहीं कि लगातार आप इसके अंदर पानी भरे रखो, अगर ये करोगे आप तो ज़्यादा ओस आएगी। दूसरा, इसके अंदर जो अब इस टाइम पर कंद बन रहा है तो वो अब फटेगा भी। कंद का जो साइज़ बहुत तेज़ी से फूलता है ना, जैसे अपन सिंचाई कर देते हैं, सिंचाई करने के दूसरे दिन तीसरे दिन देखते हैं कि हमारी प्याज की जो साइड में जो मिट्टी लगी हुई होती है ना वो फट जाती है। और साथ ही इसके अंदर जो ये देखो ऊपर की जो लेयर है ना वो भी कहीं ना कहीं ब्रेक होगी, फटेगी। और हम लगातार सिंचाई करते रहेंगे तो इसके अंदर जो पानी है ना वो अंदर चला जाएगा। पानी दो तो इसके अंदर आप एक हल्का पानी दीजिए। फुहारे अगर आपने लगा रखे हैं, स्प्रिंकलर लगा रखे हैं तो उनको अभी इस टाइम पर बंद कर दीजिए, नहीं तो स्प्रिंकलर का जो पानी है ना वो ऊपर से बैठेगा इसके अंदर, फिर इसके अंदर जो गड़न है सड़न वो लग जाएगी। दूसरा बात करते हैं अब इंसेक्टिसाइड, कीटनाशक। कीटनाशक में मेरे को नहीं लगता भाई इस टाइम पर ना ही कोई रसचूसक कीट दिखाई दे रहे हैं, ना ही कोई जो सुंडी लगती है, जो कीड़े लगते हैं वो दिखाई दे। कीड़े तो बिल्कुल मिलेंगे नहीं। हो सकता है अगर आपके खेतों के अंदर इस टाइम पर खरपतवार हो तो खरपतवारों की वजह से रसचूसक कीट जो थ्रिप्स है या और मच्छर टाइप के जो रसचूसक कीट वो देखने को मिल जाए। तो जो आप इस टाइम पर स्टैंडर्ड फंजीसाइड यूज कर रहे हो, जैसे कि डब्ल्यू जी फॉर्मूलेशन में, वेटेबल ग्रेनुअल फॉर्मुलेशन में जो फफूंदनाशक हम यूज कर रहे हैं, तो उसके साथ में आपको एमामेक्टिन बेंजोएट जो डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में आते हैं ना, वेटेबल ग्रेनुअल, वही जो दाने दाने से होते हैं, उन दोनों का आप कॉम्बिनेशन बनाइए। फंजीसाइड में भी और इंसेक्टिसाइड में भी दोनों का बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा आपको। या फिर आप फिप्रोनिल जो पाँच परसेंट आते रिजेंट के नाम से, उसको भी स्प्रे कर सकते हैं। दूसरा खादों की बात करें, खाद के अंदर भैया इस टाइम पर आपको जो कैल्शियम नाइट्रेट है ना वो अपने खेतों के अंदर ज़रूर दे देना है। कैल्शियम नाइट्रेट के साथ ही साथ इस टाइम पर आवश्यकता पड़ेगी बल्ब साइज को इंक्रीज करने के अंदर पोटेशियम की। पोटेशियम को अगर ऊपर से अपन डालें एमओपी, म्यूरेट ऑफ पोटास, जो लाल वाला पोटास आता है, तो उस पोटास को अगर हम आज अपने खेतों के अंदर डालते हैं तो वो काम करना ही स्टार्ट पाँच सात दिन बाद करेगा, धीरे धीरे रिलीज होता है एमओपी।
जो म्यूरेट ऑफ पोटाश है वो। और इसके अंदर टाइम अब ज़्यादा बचा नहीं है, तो मेरे दिमाग से मेरा जो एक्सपीरियंस बोलता है आपको ऊपर से फोलियर स्प्रे ले लेनी है। चाहे आप एनपीके के रूप में जीरो बावन चौंतीस लीजिए, बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे, या फिर आप और थोड़ा नज़दीक आ जाते हो उसको उखाड़ने में, जैसे आज ही पचपन दिन की हुई, पैंसठ दिन की हो जाती, सत्तर दिन के लगभग पहुंच जाती है, तो आप एन पी के जीरो जीरो पचास जिसके अंदर पोटास ही होता है उसका आप स्प्रे कीजिए। साथ आप बोरोन भी मिक्स कर सकते हो इसके। और रही बात नीचे से अपन को कौन सा खाद देना है, तो भाई मैं तो इस टाइम पर केवल और केवल यूरिया है वो बीस पच्चीस तीस किलो बीघे के हिसाब से अपने खेतों के अंदर डालूंगा। यूरिया से क्या है कि इसकी जो फालर है, जिसकी पत्तियां हैं ना, वो थोड़ा दिन और अभी हरी भरी रह सकती है और जितना दिन ये हरी भरी रहेगी उतना ही हमारा बल्ब साइज बढ़ेगा। अब थोड़ी देर बात कर लेते हैं भाई भावों के ऊपर। अब भावों के अंदर ऐसा है कि इस टाइम पर बाजार भाव बहुत तेजी से लगातार बढ़ रहे हैं। सरकारी एजेंसियों के पास जो प्याज वो बाजार के अंदर अब अपनी सप्लाई को बढ़ा देगी। बाकी मैं बोलना चाहता हूँ जो व्यापारी भाई है या जिनके पास पुरानी प्याज रखी हुई है, जो किसान भाइयों के पास है, भाई नई प्याज है ना वो अब बाजार के अंदर आने वाली है और छिटपुट आनी स्टार्ट भी हो चुकी है एमपी में भी और हमारे यहाँ अलवर में भी। तो भाइयों अब आपके पास एक मौका है, जो बचे हुए दस से बारह दिन हैं उनके अंदर इन भावों को आप ले लो। बढ़िया ऊंचे रेट इस टाइम पर आप लोगों को मिल रहा है। अगर हम अपने अलवर की बात करें तो बिजाई ज़रूर पिछले साल की तुलना में अब की बार कम हुई थी, बीस तीस परसेंट, लगभग बीस तीस परसेंट बिजाई कम हुई है। लेकिन अब की बार पूरे अलवर के अंदर जो प्रोडक्शन है ना वो बहुत ज़्यादा निकलने वाला। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, अगर पिछले साल पूरे सीजन में पूरे अलवर से एक लाख कट्टे प्याज के निकले थे, तो अब की बार तीस परसेंट बिजाई कम होने के बावजूद भी एक लाख पाँच हज़ार या एक लाख दस हज़ार कट्टे प्याज के प्रोडक्शन होने वाले हैं, मंडियों में आने वाले हैं। दूसरी बात, पिछले साल प्याज की जो क्वालिटी थी बहुत हल्की थी, उसको अपन देश के दूसरे राज्यों के अंदर सप्लाई नहीं कर सकते थे। अगर कर भी रहे थे जो व्यापारी भाई है तो उनको नुकसान मिल रहा था, प्याज जाते जाते ख़राब हो रखी थी। अब की बार प्याज की जो क्वालिटी है वो लगभग अस्सी परसेंट बहुत टॉप क्वालिटी की होगी। तो भैया फ़िलहाल तो अपन को ये करना है, अपनी प्याज को आप बचा के रखो। जितने दिन ज़्यादा तक आप इसको हरी भरी रखोगे उतना ही आपका बल्ब साइज है वो बढ़ेगा, मोटा होगा, उतना ही आपका ज़्यादा माल निकलेगा। अगर सौ पचास रुपये रेट भी डाउन आ गया आपको मिल जाते हैं तो आपका जो माल है वो भरपाई कर देगा। साथ ही रही रेट की बात, तो रेट की आप अब की बार टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। धन्यवाद।